नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Lokendra Singh है और आज पुनः हम लोग 10 महत्वपूर्ण करंट अफेयर लेकर के आए हुए हैं आप लोगों के लिए। इन 10 महत्वपूर्ण करंट अफेयर में से सभी महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए, आप लोग ध्यान रखिएगा। और करंट अफेयर को स्टार्ट करने से पहले हम लोग आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण सूचना उसको देखेंगे और उसके बाद में फिर हम लोग अपना करंट अफेयर स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों, तो वो जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है आप लोगों के लिए वो क्या है उसको पहले हम लोग देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो है वो दोस्तों MPPSC चैंपियनशिप स्टार्ट हो रही है और ये बिल्कुल एकदम free of cost MPPSC championship है, जिसके अंदर पाँच फ्री मॉक टेस्ट होंगे और इन पाँच फ्री मॉक टेस्ट के अंदर आप लोगों को वही पैटर्न मिलेगा जो कि mppsc अपने पैटर्न में देता है। ठीक है, जिस तरीके से जीएस फर्स्ट पेपर होता है, उसके बाद जीएस सेकंड पेपर होता है, टाइमिंग भी वही रखा हुआ है अनअकैडमी ने और साथ ही साथ वही पैटर्न अपनाया हुआ है जिस पैटर्न पर mppsc जो है mppsc आप लोगों का पेपर लेता है। ठीक है, तो ये 17 मई से स्टार्ट हो रहा है, मतलब आप लोगों का 15, आज क्या हो गया, 15 हो गया है, तो परसों से ये स्टार्ट हो रहा है। इसका पूरा शेड्यूल देख लेते हैं हम लोग दोस्तों। इसका शेड्यूलिंग ही इस प्रकार से है कि 17 मई को पहला टेस्ट पेपर होगा, ये मॉक टेस्ट पेपर, जो कि 10 से 12 के बीच में होगा जीएस फर्स्ट और 2 से 4 के बीच में होगा जीएस सेकंड। ओके, इसी तरीके से हम लोग देखें तो नेक्स्ट जो आप लोगों का रहेगा दूसरा पेपर है वो 31 मई के दिन होगा दोस्तों, और तीसरा पेपर होगा 14 जून को, चौथा पेपर होगा 28 जून को और पांचवा पेपर होगा 12 जुलाई को। तो ये पूरा शेड्यूलिंग रहेगा आप लोगों की Unacademy MPPSC चैंपियनशिप का। साथ ही साथ इसमें जो एनालिसिस करवाई जाएगी दोस्तों वो काफी महत्वपूर्ण लोगों के द्वारा एनालिसिस करवाई जा रही है। जैसे आप मॉक टेस्ट पेपर फर्स्ट में आप ऊपर टॉप पर देखेंगे हर्षल चौधरी जो कि 2018 mppsc के टॉपर हैं। इसके अलावा अभिषेक खरे सर जिनको कि काफी लंबा समय हो चुका है mppsc और यूपीएससी की तैयारी करवाते हुए, वो इसके एनालिसिस करवाएँगे दोस्तों। उसके अलावा स्नेहिल त्रिपाठी जी, हर्षल चौधरी, गुलाब ठाकुर सर काफी महत्वपूर्ण लोग हैं। संपदा सराफ जो कि 2017 की mppsc टॉपर हैं, वो इसके लिए आप लोगों का एनालिसिस करवाने वाली हैं। ठीक है दोस्तों, और जितने भी लोग ऐसे हैं, गुड इवनिंग दोस्तों, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, जय हिंद, सभी लोगों का स्वागत है अनअकैडमी के ऊपर, नमस्कार। जितने भी लोग ऐसे हैं जो कि अभी मुझे यूट्यूब पर वॉच कर रहे हैं, आप सभी लोगों के पास में नीचे डिस्क्रिप्शन में आप जाकर के देखिएगा तो वहां पर आपको एक लिंक दिखेगा MPPSC free mock test seventeen May. जल्दी से जाइएगा दोस्तों, आप लोगों को वहां पर सेवनटीन्थ मई का सेवनटीन्थ मई का आप लोगों के पास में एक फ्री मॉक टेस्ट के लिए लिंक दिया हुआ है, जल्दी से देखिए उसको, दिया हुआ है MPPSC free mock test seventeenth May.
देखिए जरा। नमस्कार नमस्कार, जल्दी से जाइए और वहां पर जाकर के उसको एनरोल कर लीजिएगा और एनरोल करने करने के बाद तुरंत मुझे आकर के और थंब का इंप्रेशन दे दीजिए ताकि हम अपनी क्लास को स्टार्ट कर पाए। ओके, नमस्कार अभिषेक जी, प्रीति गुप्ता, जय हिंद, सभी लोगों का स्वागत है। जल्दी से जाइएगा दोस्तों और वहां पर जाकर के आप उसको एनरोल कर लीजिएगा। और जो लोग इनरोल नहीं कर पा रहे हैं, मैंने कमेंट बॉक्स में डाल दिया है लिंक, वहां से जाके भी इनरोल कर सकते हैं। ओके, कमेंट बॉक्स में भी मैंने डाल दिया है लिंक, वहां से जाकर के भी आप लोग इनरोल कर सकते हो। चलिए दोस्तों, उसके बाद एक महत्वपूर्ण सूचना और आप लोगों के लिए, वो है मिशन MPPSC 2020 के लिए फाउंडेशन कोर्स स्टार्ट हो गया है। 6 मई को स्टार्ट हो गया है दोस्तों ये, जिसमें आप लोगों को प्री और मेंस दोनों की एक साथ तैयारी करवाई जा रही है। एक बैच के माध्यम से आप लोगों की संपूर्ण समस्याओं का समाधान अनअकैडमी कर रहा है। और इसमें मैं Lokendra Singh आप लोगों के लिए मध्य प्रदेश पढ़ा रहा हूं और मेरी क्लासेस सुबह साढ़े आठ बजे आप लोगों को मिल रही है, जिसमें Madhya Pradesh pre plus mains दोनों दोस्तों काफी ज्यादा विस्तार से मैं वहां पर पढ़ा रहा हूं। आप जल्दी से जल्दी इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, मेरी जो क्लासेस हैं उसका पूरा टाइमिंग मैंने यहाँ पर आप लोगों को दे दिया है, मेरी कब कब कौन कौन सी क्लासेस होती हैं। जैसे मध्य प्रदेश की जो मेरी क्लास है, Madhya Pradesh pre plus mains की मैं क्लास ले रहा हूँ, ओके, वो है सुबह साढ़े आठ बजे होती है मेरी क्लास, ठीक। ये जो मैंने आप लोगों को अभी दिखाया हुआ था फाउंडेशन कोर्स, उसी की क्लास में ले रहा हूँ। सुबह साढ़े आठ बजे मेरी क्लास रहती है मध्य प्रदेश के लिए प्री प्लस मेंस। एक बार पढ़ने के बाद में फिर दोबारा पढ़ने की आवश्यकता आप लोगों को नहीं पड़ेगी मध्य प्रदेश। इंडियन पॉलिटी जो है वो मेरा सेवन पी एम को चल रहा है दोस्तों, अभी इसके बाद में वो मेरी क्लास रहेगी सेवन पी एम को, जिसमें इंडियन पॉलिटी भी मैं प्री प्लस मेंस के अकॉर्डिंग पढ़ा रहा हूँ और सारे टॉपिक्स उसमें बहुत विस्तार से कवर हो रहे हैं, आप जरूर उसमें हिस्सा लीजिएगा। और मेरी एक क्लास चलती है दोस्तों जिसमें मैं MCQ प्रैक्टिस करवाता हूँ 9:45 पीएम पर, जो कि यूट्यूब पर क्लास होती है मेरी, ओके। और एक क्लास आप लोग मेरी देख ही रहे हैं 6 पीएम वाली, डन। तो ये मेरी क्लासेस है दोस्तों, Madhya Pradesh pre plus mains पढ़ा रहा हूं मैं 8:30 एएम के ऊपर। दूसरा इंडियन पॉलिटी मेरा चल रहा है 7 पीएम के ऊपर, जिसमें अभी इसके बाद में वही क्लास मैं लेने वाला हूँ। ये दोनों क्लासेस प्लस की क्लासेस हैं। और जो तीसरी क्लास है MCQ प्रैक्टिस 9:45 की, जो कि यूट्यूब पर होता है, और साथ में ये स्पेशल क्लास भी है, ओके, स्पेशल क्लास भी है और यूट्यूब का क्लास भी है। तो आप स्पेशल क्लास में ऐप के ऊपर भी मुझे ज्वाइन कर सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर भी मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, ओके दोस्तों। चलिए कोई बात नहीं मेहर जी, कोई दिक्कत नहीं है, कोई कोई दिक्कत नहीं है, आप दीजिए कम से कम उसको, ताकि आपको ये पता चले कि हाँ आपकी स्थिति क्या है, आपको किस तरीके से तैयारी करनी है। भाई हमें पेपर पता चलेगा, उसमें आने वाले क्वेश्चंस का टाइप पता चलेगा, तब तो हम कैसे पढ़ेंगे ये पता चलेगा, है ना। इस चीज को समझना, क्योंकि भैया सबसे बड़े जो गाइडर होते हैं, सबसे पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट गाइडर होता है आपका सिलेबस, जिससे हमें ये पता चलता है कि क्या पढ़ना है। दूसरा गाइडर होता है हमारा पेपर, जिससे हमें ये पता चलता है कि कैसे पढ़ना है, ठीक है। और फिर तीसरा गाइडर होता है आपका एजुकेटर, जो आपको ये बताता है कि हाँ मैं आपको समझा रहा हूँ, ऐसे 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 समझ में आ जाएगा, दिमाग के अंदर घुस जाएगा, ठीक है। चलिए अब आप हम, हम आते हैं अपने पहले प्रश्न के ऊपर आज के, कि निम्नलिखित में से किस हवाई अड्डे को हवाई स्काई ट्रैक्स द्वारा विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब मिला है? जल्दी से आंसर दीजिएगा दोस्तों इसके ऊपर। निम्नलिखित में से किस हवाई अड्डे को स्काई ट्रैक्स द्वारा विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब मिला हुआ है? ओके, मेहर जी का आंसर आया हुआ। मेहर जी आपकी, मेहर जी का आया हुआ है, हेमरोज जी का आया हुआ है, अभिषेक वर्मा जी का आया हुआ है, राज ठाकुर, नेहा तिवारी, पायल राठौर जी का भी आया, लेकिन पायल जी का गलत हो गया, कल्पना पाठक और समीक्षा श्रीवास्तव जी, इतने लोगों का दोस्तों आंसर आया हुआ बिल्कुल सही। सपना, भारती, प्रीति, नेहा, श्रद्धा, मितेश जी, इतने लोगों का आंसर दोस्तों सही आया हुआ है। मतलब कि बिल्कुल चांगी हवाई अड्डा। मेहर आपकी तैयारी अच्छी तो है, आपने बिल्कुल सही तो आंसर दिया है, आप बिल्कुल सही दिशा में हो, आप बिल, आपको तो बिल्कुल देना चाहिए Unacademy MPPSC चैंपियनशिप, है ना, ताकि आप जिस स्थिति में आप उसको और अच्छे से निखार पाओ। चांगी हवाई अड्डा है दोस्तों, जिसको कि स्काई ट्रैक्स द्वारा विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब मिला हुआ है। देखते हैं क्या है और कहां पर है ये। विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे 2020 के लिए स्काई ट्रैक्स अवार्ड लगातार आठवें वर्ष सिंगापुर के चांगी हवाई अड्डे को प्रदान किया गया। दोस्तों एक प्रश्न आप लोगों का ये भी बन सकता है कि स्काई ट्रैक्स के द्वारा विश्व के सर्व, सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार चांगी हवाई अड्डे को दिया गया, ये कहाँ पर है? तो ये सिंगापुर में है, है ना। ये दूसरा प्रश्न आप लोगों का यहाँ से करंट अफेयर में बन सकता है। तो सिंगापुर के अंदर है। चांगी हवाई अड्डे ने विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का जो ये खिताब जीता है वो आराम सुविधाओं के लिए इसको ऐसा पुरस्कार दिया गया। मतलब रिलैक्सिंग, यहाँ पर जो बहुत रिलैक्स महसूस होता है व्यक्ति को, और आने जाने की सुविधाएं और बाकी की जो इनकी फैसिलिटीज हैं वो काफी ज्यादा अच्छी हैं, इसलिए चांगी हवाई अड्डे को सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार मिला हुआ है दोस्तों। फिर आगे हम लोग देखते हैं दोस्तों जो दूसरा प्रश्न है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, बिल्कुल हेमरोज जी राइट। दूसरा प्रश्न है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर कि तमिलनाडु के किस उत्पाद को जीआई टैग से सम्मानित किया गया। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आज का।
बिल्कुल, इसे लगातार आठवीं बार ये मिला है। कल्पना जी ग्रेट। तमिलनाडु के किस उत्पाद को जीआई टैग से सम्मानित किया गया? Geographical indication. ओके, कुछ लोगों ने, एक पायल राठौर जी ने आंसर दिया अभी मुझे। हेमरोज जी, मितेश शिखरे जी, सपना रावत, अभिषेक आर्य, इतने लोगों का आंसर दोस्तों अभी तक मुझे यहाँ पर सही मिला हुआ है। और अभिलाषा सोनी जी का आंसर भी सही है, नेहा अदलक, प्रमोद जी का आंसर भी यहाँ पर अभी तक मुझे सही आता हुआ दिखा हुआ है। और नेहा, अभिलाषा सोनी जी, रूपाली जी का गलत हो गया है। ओके ओके ओके, प्रीति का सही है, समीक्षा जी का सही है, कल्पना पाठक जी का सही है। दोस्तों ये ए और बी दोनों सही है, है ना। मतलब के तमिलनाडु के अंदर दो क्राफ्ट्स हैं दोस्तों, दो कलाएं हैं, और दो कलाएं, उन दोनों कलाओं को तमिलनाडु के लिए जीआई टैग मिला हुआ है। एक तो है अरुम्बावुर, अरुम्बावुर लकड़ी की नक्काशी है दोस्तों ये, और एक तंजावुर नेती वर्क्स। दो, इन दोनों चीजों को तमिलनाडु के लिए जीआई टैग प्रदान किया गया है। अरे हाँ नेहा जी आप भी हो। <laughs> Prince Baba ji good evening, good evening Rupali ji good evening. Neha Tiwari ji हाँ भैया आप भी हो। प्रिंस बाबा जी आपका भी सही है। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे मैंने आप लोगों को बताया था अभी कि ये दो चीजों को क्या दे दिया गया है, जीआई टैग दिया गया है, अरुम्बावुर लकड़ी की नक्काशी और तंजावुर नेती वर्क्स। अगर मैं दोनों की बात करूं दोस्तों तो ये जो तंजावुर नेती वर्क्स है इसमें क्या किया जाता है कि आ, एक विशेष प्रकार का पौधा होता है, देखते हैं हम लोग आगे एक्सप्लेनेशन के अंदर। इसमें तमिलनाडु के अरुम्बावुर लकड़ी की नक्काशी और तंजावुर नेती वर्क्स को भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री द्वारा भौगोलिक संकेत के टैग से सम्मानित किया गया, मतलब जीआई टैग इसको दिया गया है दोनों को। इसमें तंजावुर नेती वर्क्स क्या है दोस्तों, तंजावुर नेती वर्क्स जो है पित्त से बनाया गया है। पित्त का मतलब होता है दोस्तों रेशा, है ना, पित्त का मतलब होता है रेशा। पित्त को नेट्टी से प्राप्त किया जाता है। अब ये पित्त जो रेशा है वो कहाँ से मिलता है, नेट्टी से मिलता है। नेट्टी क्या है दोस्तों, ये आप ये सारी जो वर्ड्स हैं ये सब तमिल के वर्ड्स हैं, है ना। पित्त को नेट्टी से प्राप्त किया जाता है। नेट्टी क्या है, एक विशेष प्रकार का वृक्ष है, एक विशेष प्रकार का ट्री है जिसको हाइड्रोफाइटिक पौधा कहते हैं, ठीक है, जिसे एस्किनोमिने एस्पोरा एस्पेरा भी कहा जाता है। तो ये एक विशेष प्रकार का वृक्ष है, पौधा है दोस्तों, जिससे इस रेशे को प्राप्त किया जाता है।
और फिर उस रेशे का उपयोग मूर्तियां बनाने में किया जाता है। ध्यान से सुनिएगा, रेशा प्राप्त होता है नेट्टी नामक पौधे से और इस रेशे के माध्यम से मूर्तियां बनाने का काम किया जाता है, मंदिर बनाने का, छोटे-छोटे मंदिर, जिस तरीके से संगमरमर के आप लोगों ने देखा होगा कि संगमरमर की मूर्तियां बनती हैं या फिर संगमरमर के मंदिर बनते हैं जो हम लोग हमारे घर में लेकर के आते हैं, ठीक उसी तरीके से संगमरमर की मूर्तियां और मंदिर छोटे-छोटे इससे बनाए जाते हैं दोस्तों। और दूसरा जो एक और मैं क्राफ्ट आप लोगों के लिए बता रहा था, ये जो अरुम्बावुर लकड़ी की नक्काशी के रूप में है दोस्तों, इसमें लकड़ी से मूर्तियां बनाई जाती हैं और वहां की स्थानीय कला जो है वो काफी ज्यादा फेमस है। वहां के सभी कलाकार, अगर मतलब जो कलाकार हैं जो कि जिनको कि अपने पूर्वजों से ये कला प्राप्त हुई है, है ना, जो दोनों में ही अपने पूर्वजों से कला प्राप्त हुई है, अरुम्बावुर लकड़ी की नक्काशी में भी और साथ में जो अभी हम लोगों ने पढ़ा हुआ था जिसका नाम था तंजावुर नेती वर्क्स, इन दोनों में ही दोस्तों इनको इन कलाकारों को अपने पूर्वजों से ये कला प्राप्त हुई है और उस कला का वो लगातार उपयोग करके और मूर्तियां बना रहे हैं। तंजावुर नेती वर्क्स में भी मूर्तियां बनती हैं दोस्तों, और साथ ही साथ जो आपका सेकंड वाला पोर्शन है जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था उसमें भी मूर्तियां बनती हैं लकड़ी के वर्क के अंदर। तीसरा प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर। अरे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अरे प्रमोद जी नेट धोखा दे दिया। <laughs> नहीं, ये ये क्वेश्चन बन सकता है मितेश शिखरे जी की इसमें से किसको जीआई टैग मिला है, है ना। अपन उसका एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं, उसको मैं ज्यादा समझा रहा हूं ताकि वो आपके दिमाग में बैठ जाए, ठीक है। बस पूछेंगे इतने कि इसमें से किसको जीआई टैग मिला, इतना पूछेंगे। क्लियर है मितेश जी? प्रीति आ, का आया हुआ है आंसर, नेहा, आ, मेहर जी, मितेश शिखरे जी, उसके अलावा फिर कल्पना जी, प्रिंस बाबा, सपना रावत, पायल राठौर, हेमरोज जी, आ, समीक्षा श्रीवास्तव जी, भारती वर्मा, नेहा दलक, श्रद्धा मेहरा, प्रमोद जी, मितेश शिखरे जी और अभिलाषा सोनी। इतने लोगों का दोस्तों अभी तक मेरे पास आया। बिल्कुल सही आंसर है दोस्तों, विद्यावती जी को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। अब इनको देख लेते हैं। ये है दोस्तों वी विद्यावती, जिनको कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का नया निदेशक नियुक्त किया गया है। ओके, चलिए, वो भी थंब दे रही हैं आप लोगों को ताकि उनको पहचान लो अच्छे से वी विद्यावती को कि हाँ भैया आ सकती हूँ मैं एग्जाम में, है ना, ऐसा बोल रही हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर।
ये भी अच्छा प्रश्न है। Rajagiri school of engineering, Rajagiri school of engineering and technology के छात्रों ने का उपयोग करते हुए निमोनिया जैसी अन्य स्थितियों के साथ साथ कोविड 19 मामले का पता लगाने के लिए एक सॉफ्टवेयर विकसित किया है। ओके <laughs> एक सॉफ्टवेयर विकसित किया है। अब यहां से दो तीन तरीके से क्वेश्चंस बनेंगे दोस्तों, है ना। वो दो दो तीन आयाम जो हैं, दो तीन एरियाज जो हैं उसको मैं आप लोगों को बताऊंगा। जल्दी से आंसर दीजिएगा इसका। बिल्कुल 14 का जो है दोस्तों वो बी है आंसर। अब यहां से ये जो क्वेश्चन बना है दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो एम है, उद्देश्य है, वो आप लोगों को हर आयाम को कंप्लीट करना है। मतलब इस क्वेश्चन के अंदर आप लोगों को मेन आंसर भी मिल रहा है और उसके अलावा बाकी के क्वेश्चंस भी इसके अंदर छुपे हुए हैं। मतलब कि किस इस मतलब कहाँ के छात्रों ने कोविड 19 के मामले का पता लगाने के लिए एक सॉफ्टवेयर विकसित किया है। ठीक है, तो Rajagiri school of engineering and technology के छात्रों ने विकसित किया है। वो सॉफ्टवेयर करेगा क्या? जो छाती का एक्सरे लिया जाता है दोस्तों, और छाती के एक्सरे के अंदर ये सॉफ्टवेयर निमोनिया के विषय में इंफॉर्मेशन देगा, और निमोनिया के साथ साथ अगर वो व्यक्ति कोविड 19 से पीड़ित है तो उसके विषय में भी तुरंत ही इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। अभी क्या हो रहा है दोस्तों कि जिन लोगों के साथ में प्रॉब्लम है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको निमोनिया हो गया है, उनको कोविड 19 भी है, लेकिन वो छाती के एक्सरे के माध्यम से पता ये चलता है कि हाँ निमोनिया है, लेकिन बाद में जब उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तब जाकर के पता चलता है कि उसको कोविड 19 से वो पीड़ित भी था, है ना। जैसे अभी कुछ केसेस आए हुए हैं कि एक्सरे लिया, पता चला निमोनिया है, लेकिन कोविड 19 से वो इफेक्टेड है ये पता नहीं चला, और बाद में दो चार दिन के बाद में उस व्यक्ति की मृत्यु हो गई, तब पता चला कि वो कोविड 19 से भी पीड़ित है। ओके दोस्तों, तो ये काफी महत्वपूर्ण एक सूचना थी। देख लेते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। हाल ही में Rajagiri school of engineering and technology के छात्रों ने छाती के एक्सरे का उपयोग करते हुए निमोनिया जैसी अन्य स्थितियों के साथ साथ कोविड 19 मामले का पता लगाने के लिए एक सॉफ्टवेयर विकसित किया दोस्तों, जो कि क्या करेगा, निमोनिया की बीमारी का भी पता लगा लेगा और उसी समय अगर उसको कोविड 19 भी है आ, से भी वो इफेक्टेड है तो उसका भी पता लगा लेगा। सॉफ्टवेयर को मशीन लर्निंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शाखा के उपयोग करके इसको क्या किया गया है दोस्तों, विकसित किया गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर।
निम्नलिखित में से किसे नाडा अनुशासनात्मक समिति में फिर से शामिल किया गया? दोस्तों ये स्पोर्ट्स वाला जो सेक्शन है आप लोगों का, स्पोर्ट्स वाले सेक्शन में ये वाला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है करंट अफेयर वाला, कि निम्नलिखित में से किसे नाडा अनुशासनात्मक समिति में फिर से शामिल किया गया। जल्दी से आंसर दीजिएगा। राज ठाकुर जी का अभी तक मेरे पास में आंसर आया हुआ है। ओके, भारती सिंह जी का आया हुआ है, सपना रावत का भी आया हुआ है, कल्पना पाठक का भी आया हुआ है, प्रीति, प्रिंस, समीक्षा, श्रद्धा, हेमरोज, पायल जी, मितेश शिखरे जी, नेहा तिवारी जी, इतने लोगों का दोस्तों आंसर आया हुआ, बिल्कुल राइट आंसर है। अखिल कुमार जी जो हैं ये एक मुक्केबाज हैं, मतलब बॉक्सर हैं, जिनको कि नाडा नाडा के विषय में अभी अपन लोग इंफॉर्मेशन लेते हैं। ओके, चलिए ये देख लीजिए, पूर्व राष्ट्रमंडल स्वर्ण पदक विजेता। दोस्तों इनका इनको याद करना, नाडा में इनको शामिल किया गया है और इनको याद करना क्यों महत्वपूर्ण है, का क्यों यहाँ से प्रश्न आप लोगों से पूछा जा सकता है और ये प्रश्न आप लोगों के लिए क्यों बनाया गया, इसलिए बनाया गया है क्योंकि ये पहले राष्ट्रमंडल के स्वर्ण पदक विजेता रह चुके हैं, तो महत्वपूर्ण व्यक्ति है, इसलिए क्वेश्चन आ सकता है। भारतीय मुक्केबाज है, ये भी ध्यान रखना दोस्तों कि उनका संबंध मुक्केबाजी से है। अखिल कुमार को राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी के अनुशासनात्मक समिति में फिर से शामिल कर लिया गया। राष्ट्रीय डोपिंग रोधी मतलब जो आप लोग जानते होंगे कि स्पोर्ट्स को खेलते समय जो लोग ड्रग्स का यूज करते हैं और उसके माध्यम से अपने स्टेमिना बढ़ाने का प्रयास करते हैं और फिर जब खेलते हैं और बाद में पता चलता है कि इन्होंने ड्रग्स का यूज किया हुआ था, तो उसमें जो अनुशासनात्मक समिति है, उसकी जो चेक करने वाली अनुशासनात्मक समिति है, उसके अंदर अखिल कुमार को ऐड किया गया है दोस्तों। अभी देखते हैं अखिल कुमार का जो चित्र है उसको देख लेते हैं। ये है दोस्तों अखिल कुमार जी, इन्हें शामिल किया गया है और ये राष्ट्रमंडल खेल के स्वर्ण पदक विजेता हैं, इसलिए ये प्रश्न जो है काफी ज्यादा महत्वपूर्ण बन जाता है। ओके, बिल्कुल बिल्कुल हेमरोज जी राइट आंसर है, बिल्कुल दिल्ली में इसका मुख्यालय है, है ना। ये है नाडा के विषय में मुख्य बातें। दिल्ली में इसका मुख्यालय है नाडा का, और आदर्श वाक्य जो है इसका खेल मेला, ध्यान रखिएगा दोस्तों, नाडा का आदर्श वाक्य खेल मेला है, तो ये भी पूछा जा सकता है कि खेल मेला किस जो है खेल संस्था का आदर्श वाक्य है। ओके, अखिल कुमार जी हैं ये। अब नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों आप लोग के लिए, अभी काफी ज्यादा जो है आप लोगों के करंट अफेयर में रही है, काफी ज्यादा विवादित भी रही है ये। इस पर एक ट्वीट भी किया हुआ था राहुल गांधी ने, उसके बाद काफी ज्यादा विवादित हो गई थी ये। पीएम केयर्स, प्रधानमंत्री नागरिक सहायता एवं आपातकालीन स्थितियों में राहत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पीएम केयर्स जो है फंड ट्रस्ट ने कोविड 19 महामारी के खिलाफ लड़ाई के लिए पीएम केयर्स फंड से 3100 करोड़ रुपए आवंटित करने का फैसला किया है। 3100 करोड़ रुपए में से लगभग 2000 करोड़ रुपए की राशि 5000 मेड इन इंडिया वेंटिलेटर्स की खरीद के लिए रखी जाएगी। ऊपर दिए गए दोनों में से कौन सा सही है दोस्तों, आंसर दीजिएगा, जल्दी से आंसर दीजिए इसका। सिक्स का आंसर जो आया हुआ है आ, नेहा का, पायल राठौर का, राज ठाकुर का, समीक्षा श्रीवास्तव का, अभिषेक वर्मा जी का, प्रिंस बाबा जी का, श्रद्धा का, भारती श्रद्धा जी का भी आया हुआ है राइट आंसर। जितेंद्र पाल जी भी आ गए हैं, स्वागत है जितेंद्र जी, आपका भी राइट आंसर है। नेहा लक, अभिलाषा सोनी, कल्पना पाठक, कल्पना गलत हो गया, अभिलाषा जी का सही है, बी आंसर है दोस्तों इसका। इसका आंसर जो है वो बी है। इट मीन्स के दोनों ही सही है, है ना। पीएम केयर्स के विषय में आप लोग सभी जानते होंगे कि अभी कोविड नाइन्टीन जो महामारी भारत के साथ साथ पूरे विश्व को उसने परेशान करके रखा हुआ है, तो उसके लिए प्रधानमंत्री ने पीएम केयर्स नामक एक फंड बनाया हुआ है दोस्तों, कि उसके अंदर जितने भी लोग ऐसे हैं जो कि काफी धनी लोग हैं वो उसमें जाकर के पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उसके अंदर डोनेशन दे सकते हैं, और वो जो पीएम केयर्स का पैसा है वो कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने के लिए खर्च किया जाएगा। इस तरीके का फंड प्रधानमंत्री जी ने अभी बनाया है, और उस फंड के अंदर जो पैसा आया था उसमें से 3100 करोड़ रुपए जो है आवंटित करने का फैसला किया गया है, जिसमें से 2000 करोड़ रुपए जो है वो पांच पचास हजार मेड इन इंडिया वेंटिलेटर की खरीदी के लिए रखी जाएगी दोस्तों। पीएम केयर्स योजना काफी विवादित योजना रही है। इसमें प्रॉब्लम ये रहा है दोस्तों कि राहुल गांधी जी ने इसके लिए ट्वीट किया हुआ था कि इसका ऑडिट होना चाहिए। पीएम पहले से ही इस तरीके के ऑलरेडी फंड है, जैसे कि भारत सरकार के पास में इमरजेंसी फंड है, है ना, और प्रधानमंत्री राहत कोष नामक का ऑलरेडी फंड पहले से ही भारत सरकार के पास में है, तो फिर इस तरीके का एक नया कोष जारी करने का या नया कोष बनाने का क्या मतलब है? और अगर बनाया गया है तो इसका ऑडिट होना चाहिए कि इसमें कितना पैसा आ रहा है, इसमें कितना पैसा कहाँ जा रहा है और कहाँ खर्च होना चाहिए। प्रधानमंत्री जो राहुल गांधी जी हैं उन्होंने इसके ऊपर सवाल खड़ा किया था। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, निम्न में से किस राज्य के द्वारा राज्य के प्रशिक्षित युवाओं के लिए, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों ये, कोविड नाइनटीन की परिस्थिति में इस तरीके की पहल करना किसी राज्य के द्वारा काफी सकारात्मक प्रयास है। प्रशिक्षित युवाओं के लिए रोजगार के अवसर पैदा करने के लिए वेब पोर्टल होप शुरू किया गया। श्रद्धा जी का आंसर आया हुआ है, हेमरोज जी का आंसर आया हुआ है, समीक्षा, रविराज तिवारी जी, हेमरोज जी, प्रमोद, सपना राज, रविराज तिवारी जी, पायल राठौर, प्रीति, अभिलाषा जी, मितेश जी, अभिषेक वर्मा, रविराज तिवारी, ओम वर्मा, अभिलाषा सोनी जी, नेहा तिवारी सोनी, साक्षी सोनी, नेहा अदलक, मेहर नीरज, इतने सभी लोगों के द्वारा इसका आंसर जो है वो सही दिया गया। बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों, उत्तराखंड जो है इसका सही आंसर है। दोस्तों अभी आप देखते देख ही रहे हैं जिस तरीके की परिस्थिति पूरे विश्व में बनी हुई है, भारत भी उस परिस्थिति से लड़ने का प्रयास कर रहा है और कोरोना को भगाने का भारत से प्रयास कर रहा है। तो उस प्रयास के अंदर उत्तराखंड राज्य का यह प्रयास काफी ज्यादा सराहनीय है कि उत्तराखंड राज्य के अंदर जो प्रशिक्षित युवा हैं उनको रोजगार के अवसर पैदा करने के लिए वहां पर एक web portal hope helping out people everywhere शुरू किया गया है। इस वेब पोर्टल का खास बात यह है दोस्तों कि इस वेब पोर्टल के अंदर प्रशिक्षित युवाओं का पूरा डेटा रखा जाएगा और यदि उनको किसी प्रकार का रोजगार उपलब्ध कराने की संभावना रहेगी तो उनको रोजगार उपलब्ध भी उत्तराखंड सर, उत्तराखंड सरकार के माध्यम से उपलब्ध कराया जाएगा। काफी सराहनीय पहल है। अभी वर्तमान में देखें तो सभी लोगों का काम ठप पड़ा हुआ है दोस्तों। बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि प्रशिक्षित हैं, बहुत से ऐसे मजदूर हैं या बहुत से ऐसे इलेक्ट्रिशियंस वगैरह हैं जो कि काफी ज्यादा प्रशिक्षित हैं, लेकिन उन लोगों को किसी प्रकार का काम नहीं मिल रहा है। तो ये वेब पोर्टल स्टार्ट करना उत्तराखंड का काफी सराहनीय और सकारात्मक कार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा घोषित विशेष तरलता समर्थन के लिए सही है? अभी which among the following statements is are true for special liquidity support announced by the Union Minister of Finance? किसके लिए दोस्तों ये समर्थन, किसके लिए ये फंड जारी किया गया है? यूनियन मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस के द्वारा। जितने भी लोग दोस्तों इस यूट्यूब को, इस क्लास को वॉच कर रहे हैं वो इसको लाइक जरूर करिएगा और शेयर जरूर करिएगा ताकि आपके मित्र, आपके फ्रेंड लोग भी इस अच्छे करंट अफेयर का फायदा उठा पाए।
Okay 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 नी मेहर जी का आंसर आया। मेहर, आपकी तैयारी काफी अच्छी है, आप ऐसा क्यों सोच रहे हो? आपको तो काफी पॉजिटिव जाना चाहिए। रविराज जी का गलत हो गया है, सपना का सही है, साक्षी जी का सही है, भारती, नेहा, हेमरोज, श्रद्धा, प्रिंस बाबा, जितेंद्र पाल जी, मितेश शिखरे जी, अभिलाषा अभिलाषा वर्मा जी और मितेश जी का यहाँ पर गलत हो गया। अभिलाषा सोनी जी ने बाद में आंसर जो दिया है वो, वो सही आंसर है कि बढ़िया आंसर दिया है अभिलाषा जी ने। अभिलाषा जी अच्छी तैयारी है आपकी। कल्पना जी का भी आंसर सही है। समीक्षा गलत हो गया है। अभिषेक आर्या जी का भी राइट आंसर है। बिल्कुल दोस्तों, इन तीनों संस्थाओं को, इन तीनों संस्थाओं की ग्रोथ के लिए जो वित्त मंत्री हैं उन्होंने एक घोषणा की है। ओके, उस घोषणा के विषय में हम लोग जान लेते हैं। हाल ही में केंद्रीय वित्त मंत्री ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियां, हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों और माइक्रो फाइनेंस संस्थाओं को और अधिक तरलता समर्थन की घोषणा की। मतलब उनके लिए लिक्विडिटी और बढ़ाई जाएगी दोस्तों। लिक्विडिटी का बढ़ाने का मतलब है कि उनके लिए फंड और ज्यादा गवर्नमेंट की तरफ से दिया जाएगा। ओके, आगे देखते हैं दोस्तों, आप नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं कि वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचका सूचकांक किसके द्वारा जारी किया गया? हाँ जितेंद्र पाल जी राइट आंसर दे रहे हैं आप। हेमरोज जी, अभी तो अगर मैं अपना अपना मेरा ओपिनियन दूं इस पे तो काफी सराहनीय काम है। इसलिए सराहनीय काम है क्योंकि अगर मान लीजिए ऋण देने की बात हो रही है, अभी वर्तमान में तो लिक्विडिटी है ही नहीं मार्केट के अंदर, बहुत कम लिक्विडिटी है, मार्केट चल नहीं रहा है, मार्केट चल नहीं रहा है तो फिर वैसी परिस्थिति में अगर जो ऋण सुविधाएं हैं उनको बढ़ाया जाएगा तब जाकर के तो कुछ इंडस्ट्रीज जो हैं वो ग्रो कर पाएंगी और उनको थोड़ा बहुत जो है पैसा मिल पाएगा। ओके, वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक द्वारा जारी किया गया। बहुत सारे लोगों का आंसर जो है यहाँ पर सी है। हेमरोज जी आपका आंसर नहीं आया हुआ है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल मेहर राइट। अरे मेहर यार इतनी अच्छी तैयारी है आपकी और आप बोल रहे हो कि आपने पढ़ा हुआ नहीं है, हम कैसे दें Unacademy MPPSC चैंपियनशिप। हम्म, विश्व आर्थिक मंच विश्व आर्थिक मंच ने इसको जारी किया है दोस्तों। यहाँ पर देख लेते हैं, विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक रैंक के अनुसार आर्थिक वृद्धि, ऊर्जा सुरक्षा और पर्यावरण स्थिरता के सभी प्रमुख मापदंडों में सुधार के बाद भारत ने दो स्थान ऊपर उठकर वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में चौहत्तरवां स्थान दोस्तों हासिल किया हुआ है। ओके, तो विश्व आर्थिक मंच के द्वारा ये जारी किया गया है। फिर से हम लोग देख लेते हैं दोस्तों, प्रश्न था आप लोगों का, वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक किसने जारी किया है? विश्व आर्थिक मंच ने जारी किया है वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर। कोई बात नहीं हेमरोज जी एक बार नेट पे सर्च कर लेना। अभी क्या है मेरे पास में बस दस पंद्रह मिनट ही मेरे पास में, ओ ऑलरेडी क्लास का टाइमिंग ज्यादा हो चुका है ना, मैं ज्यादा यहाँ पर नहीं बात कर पाऊंगा। आप मेरे ग्रुप के ऊपर आ जाना हेमरोज जी, और वहां मुझे आप Telegram पर मैसेज कर देना, वहां अपन लोग अच्छे से डिस्कशन कर पाएंगे। बिल्कुल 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 बिल्कुल, दसवें का आंसर दोस्तों जो आया हुआ है वो राइट आया हुआ है, तीस नवंबर। ओके, तीस नवंबर को ये जारी किया गया है दोस्तों, मतलब कि तीस नवंबर तक डेट बढ़ा दी है आयकर रिटर्न भरने की। ठीक है, तीस नवंबर तक बढ़ाई जा चुकी है। बहुत सारे लोग अवेयर हैं इस बात की, काफी खुशी है मुझे कि इस करंट अफेयर को स्टार्ट करने के बाद काफी लोग और भी ज्यादा अच्छे से करंट अफेयर पढ़ने लगे हैं और इन सब चीजों के विषय में अवेयर भी होने लगे हुए हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब हमारा ये दस क्वेश्चंस यहाँ पर खत्म होते हैं। इसकी पीडीएफ आप लोगों को दो जगह पर मिल जाएगा, at the rate Lokendra sir एक Telegram ग्रुप है, उसका लिंक है at the rate Lokendra sir, वहां पर आप लोगों को मिल जाएगा। और दूसरा इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर आप लोगों को एक लिंक मिलेगा MPPSC 10, जो कि अनअकैडमी का Telegram ग्रुप है। मेरा Telegram group at the rate Lokendra sir और अनअकैडमी का Telegram ग्रुप का लिंक है MPPSC 10, दोनों ही जगह पर आपको इसका पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगा। दोस्तों ये पहला सेगमेंट था जिसमें हम लोग 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करते हैं। इसके बाद जो दूसरा सेगमेंट है वो है आप लोगों का ये, जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा दोस्तों। इस स्थान का नाम बताना है आप लोगों को। ओके, उस स्थान का नाम आप लोगों को बताना है। यह कलचुरी राजवंश, कलचुरी राजवंश की प्राचीन राजधानी थी। ओके, कलचुरी राजवंश की प्राचीन राजधानी थी। इस स्थान पर त्रिपुर सुंदरी देवी का प्रसिद्ध मंदिर है।
जबलपुर के अंदर ही पड़ता है। चलिए, काफी सारे लोगों ने सही आंसर दिया हुआ है वैसे, बहुत बढ़िया। तीवर, तीवर त्रिपुरी जबलपुर, ओके, ये इसका आंसर है, तीवर त्रिपुरी जबलपुर। ओके दोस्तों, चलिए अब ये हमारा दूसरा सेगमेंट था इसका। अब हमारा जो तीसरा सेगमेंट है दोस्तों कि कल का जो करंट अफेयर है उसका हम लोग एक बार रिवाइज करते हैं। तो आप लोग जल्दी से देख लीजिएगा, कल के करंट अफेयर का हम लोग एक बार रिवीजन कर लेते हैं ताकि कल का करंट अफेयर आप लोग के दिमाग के अंदर वापस से आ जाए और फिर हम लोग उसको कंटिन्यू कर पाए। ओके, चलिए नेक्स्ट है, कल का करंट अफेयर जो है वो कुछ इस प्रकार से है। निम्नलिखित में से किस मंत्री ने आदिवासी आजीविका और सुरक्षा पर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ एक वीडियो सम्मेलन का आयोजन किया है? अर्जुन मुंडा के द्वारा हुआ है दोस्तों। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस संस्थान ने एक साथ एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान के तहत पोस्टर मेकिंग प्रतियोगिता का आयोजन किया है? भारतीय प्रौद्योगिकी सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान गुवाहाटी के द्वारा ऐसा हुआ है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि फखरुद्दीन अली अहमद के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही था? तो पहला और तीसरा कथन सही था, ये पांचवें राष्ट्रपति थे और आपातकाल की घोषणा इन्होंने की थी एक बार। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों जो हम लोग देखते हैं वो है, ये फखरुद्दीन अली अहमद थे कि भाई निम्नलिखित में से किस पैरा एथलीट ने पैरालंपिक खेलों से संन्यास लेने की घोषणा की? दीपा मलिक दोस्तों। दीपा मलिक, इनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है और साथ ही साथ बिल्कुल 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 प्रीवियस लोकेशन को भी हम वापस से रिवाइज करा देंगे, बिल्कुल बिल्कुल। निम्नलिखित में से किस पैरा एथलीट, बिल्कुल प्रीवियस लोकेशन को भी करा देंगे। ओके, दीपा मलिक हैं दोस्तों और इनके विषय में काफी सारे प्रश्न बन सकते थे, जिसकी काफी सारे प्रश्न इनके विषय में बन सकते हैं, जिनके विषय में मैं कल आप लोगों से बात कर चुका हूँ। चार पांच टाइप के प्रश्न इनसे बन सकते हैं दीपा मलिक जी से, और ये दीपा मलिक हैं। आ, उसके बाद में निम्न में से किस देश ने अंतरिक्ष आधारित इंटरनेट ऑफ थिंग्स संचार प्रौद्योगिकी का परीक्षण करने के लिए दो उपग्रहों का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है? तो चीन के द्वारा ऐसा हुआ है दोस्तों। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का था कि सीरो सर्वेक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो उसमें से पहला और दूसरा दोनों सही था दोस्तों। इसके बाद निम्नलिखित में से किसने हाल ही में भौगोलिक संकेतक जीआई टैग प्राप्त किया है? तो सोहराई खोबर पेंटिंग और तेलिया रुमाल। सोहराई खोबर पेंटिंग जो है दोस्तों वो झारखंड की और तेलिया रुमाल जो है वो तेलंगाना का है, जिसको जीआई टैग अभी प्राप्त हुआ है।
कल हमने इसके विषय में इंफॉर्मेशन प्राप्त की थी। इसके बाद निम्नलिखित में से किसे केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड इट मींस के सीबीएसई का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो मनोज आहूजा के द्वारा मनोज आहूजा को नियुक्त किया गया। यह मनोज आहूजा जिनको सीबीएसई का निदेशक नियुक्त किया गया है। मनमीत सिंह वालिया का हाल ही में निधन हो गया, वह किस खेल से संबंधित थे? तो टेबल टेनिस से संबंधित थे मनमीत सिंह वालिया। ये है मनमीत सिंह वालिया का चित्र दोस्तों। उसके बाद दसवां प्रश्न है, ओशिनिया जोन के लिए फेड कप हार्ड अवार्ड 2020 जीतने वाली पहली भारतीय बनी, पहली भारतीय बनी है दोस्तों, इसलिए ज्यादा महत्वपूर्ण है सानिया मिर्जा। और सानिया मिर्जा को तो कौन नहीं जानता, ये है सानिया मिर्जा। ओके, फिर उसके बाद कल का एक जो लोकेशन हम लोगों ने देखा था मध्य प्रदेश का कि इस जिले का नाम बताना है जिसका जिला, जिसका आकार जो है वो उड़ते पक्षी जैसा है और ये बेनगंगा घाटी और सतपुड़ा पर्वत दोनों में विस्तृत है। तो इसका आंसर जो था दोस्तों वो था बालाघाट, जो मैंने आप लोगों को कल ही बता दिया है। कल फिर हम लोग मिलते हैं दोस्तों शाम को छह बजे इस करंट अफेयर के साथ में, जहां पर most important ten important current affairs मैं आप लोगों के लिए लेकर के आता हूं, जिसमें से कुछ काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है और कुछ थोड़े कम महत्वपूर्ण है, लेकिन उनको वो भी आ सकते हैं, तो आप अपने दिमाग के अंदर उनको सुन करके रखिए, कभी भी कुछ भी हो सकता है। MPPSC में पांच साल पहले का भी करंट अफेयर पूछ लिया गया है, इसलिए मैं आप लोगों के लिए इतना डीप जाकर के करंट अफेयर बना करके और लेकर के आ रहा हूँ। और दोस्तों आ, मेरी जो क्लास है इसके बाद में सेवन पी एम पर मेरी क्लास है और नाइन फोर्टी फाइव पर एक और मेरी क्लास है। नाइन फोर्टी फाइव पर मैं MCQs करवाऊंगा आज इंडियन पॉलिटी के, तो उसमें भी जरूर शामिल होना। बाय दोस्तों।